Join our Telegram channel for free winning teams, free giveaways, exciting offers and last moment updates. Telegram channel joining link is in description box.
नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्कॉटलैंड और जिम्बाब्वे के बीच में होने वाले ICC men's T twenty world cup के इस मैच नंबर बारह के बारे में। ये हो जाएगा दोस्तों आखिरी मैच, उसके बाद जो बड़े मैच हैं, जो सुपर ट्वेल्व वाले मैच है ना, वो चालू हो जाएंगे कल से। और दोस्तों आपके लिए और मेरे लिए खुशखबरी ये है कि जो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वाला मैच है उसमें जो बारिश आने के चांसेस थे वो अब थोड़े कम हुए हैं। कल ही अपडेट आई थी, वेदर फोरकास्ट में थोड़ा सुधार आया है और अब ऐसा है कि हाँ भाई मैच तो अपने को देखने को मिल जाएगा, चाहे कम ओवर का देखने को मिले, लेकिन हाँ देखने को मिल जाना चाहिए। खैर दोस्तों यार उसकी बात हम बाद में करेंगे जब मैच होगा। अभी हम बात कर लेते हैं इस वाले मैच के बारे में। तो यार आगे इस वीडियो में मैं आपको इस मैच से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। आपको क्या करना है कि जो भी मैं इन्फॉर्मेशन बताऊँ उसको ध्यान से सुन के फिर उसी इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग आज के इस मैच में टीम बनानी है और एक बार आप बहुत अच्छा वापस प्रॉफिट कमा लोगे, ठीक है। तो यार वीडियो को ध्यान से देखना और पूरा देखना ताकि आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन छूट नहीं जाए। साथ ही साथ दोस्तों देखो यार सुपर ट्वेल्व स्टेज चालू हो रही है, अभी तक तो जो है छोटे मैच ही चल रहे थे, अब बड़े मैच चलेंगे और हर एक मैच को दोस्तों हम अपने चैनल पर कवर करेंगे, एक भी मैच नहीं छोड़ेंगे और एक बार वापस हम अपने चैनल पर बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाने वाले हैं। तो अगर भाई आपको भी हमारे साथ प्रॉफिट कमाना है तो देखो यार आपको कुछ भी बड़ा काम नहीं करना, आपको वही काम करना है जो चार लाख से भी ज्यादा लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। क्या करना है कि वो देखो यार नीचे लाल वाला बटन आ रहा होगा सब्सक्राइब वाला, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो उस बटन को दबा के भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो। साथ ही साथ उसके बगल में जो बेल आइकन आ रहा हो उसे दबा के ऑन कर लेना, है ना। उससे क्या होगा कि जितनी भी अपडेट हो टीम मैं लेके आऊंगा वो आप तक सही सलामत पहुंचती रहेंगी और आपकी विनिंग होती रहेगी। तो लाखों लोगों ने दोस्तों हम पे भरोसा दिखाया और पिछले कई सालों से मैं अपने चैनल पर एकदम फ्री में प्रॉफिट करवा रहा हूं, तो आपका भी करवा दूंगा। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना है, ठीक है। खैर दोस्तों बात करते हैं देखो यार इस मैच के बारे में। तो ये वाला जो मैच है ये आज दोपहर को एक बज के तीस मिनट पे चालू हो जाएगा और ये वाला मैच भी दोस्तों उसी मैदान में खेला जाएगा जहां पर अभी भी एक मैच चल रहा है। मैच नंबर ग्यारह अभी इसी मैदान में चल रहा है, होबार्ट के मैदान में, ठीक है। होबार्ट के बारे में दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया है, तीन चार बार बता चुका हूँ ऑलरेडी इस सीजन में, बाकी एक बार मैं आपको वापस बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ मौसम की, तो यार मौसम कुछ ऐसा है कि मैच के दौरान रहेगा थोड़ा बादलों वाला मौसम, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा वैसे वैसे बारिश के चांस बढ़ने वाले हैं और सेकंड इनिंग के एंड में थोड़ी बारिश आने के चांसेस हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ पिच की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया चार मैच अभी तक खेले जा चुके हैं, पांचवा मैच अभी भी चल रहा है इस मैदान में, ठीक है। और उन चार मैच में हमने एक चीज को देखी भाई चार में से तीन मैच उस टीम ने विन किया है जिसने पहले बैटिंग की है, तो ध्यान रखना टॉस जीतने के बाद टीम जो है वो पहले बैटिंग कर सकती है। और उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ पिच की, तो यार पिच जो है अभी भी फास्ट बॉलर को सपोर्ट कर रहा है, अभी भी बैट्समैन को सपोर्ट कर रहा है, स्पिनर्स को यहाँ पर थोड़ा सपोर्ट कम मिल रहा है, ठीक है। बाकी वो तो देखेंगे यार, बाकी अपने पास जो फाइनल पिच रिपोर्ट आएगी ना इस मैच की वो टॉस के टाइम आ जाएगी, चिंता मत करो, वो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। उसके अकॉर्डिंग अपने को पता लग जाएगा कि सबसे पहली बात तो ये वाला जो मैच है ये कौन से पिच पर खेला जाएगा, उसी पिच पर जिस पर अभी पांच मिनट पहले गेम खत्म हुआ है या फिर एक नए पिच पर, ठीक है, उसके बारे में हमको पता लगेगा और पिच कैसा बिहेव करेगा वो भी पता लग जाएगा, तो वो भी मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, उसकी चिंता मत करो। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो देखो यार आगे इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस मैच से रिलेटेड बताने वाला हूं, जैसे कि head to head record, recent performance, team news, playing eleven, playing eleven के सारे रिकॉर्ड और कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर, ठीक है। ये सारी बातें दोस्तों हम आगे इस वीडियो में देखेंगे। लेकिन दोस्तों एक चीज जो आपको आगे इस वीडियो में नहीं मिल सकती वो है यार इस मैच की फाइनल टीम, और फाइनल टीम क्यों नहीं मिल सकती? क्योंकि वो अभी तक बनी नहीं है। आपको पता है अभी तक इस मैच का टॉस तो हुआ नहीं है और जब तक टॉस नहीं हो जाता तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहेंगी। टॉस होने के बाद ही दोस्तों अपने पास फाइनल Pitch Report भी आएगी, फाइनल प्लेइंग इलेवन भी आएगी, ठीक है। उसको देख के जो यार हम अपनी फाइनल टीम बनाएंगे। तो अपनी जो भी फाइनल टीम होगी ना वो हमेशा की तरह टॉस के बाद मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा। तो जिस भी भाई ने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, भाई आपको पता है कि आपका टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, आपको जरूर ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन कैसे करोगे? टेलीग्राम चैनल के दोस्तों जो ज्वाइनिंग लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ, ठीक है। एक लिंक दिखेगी आपको टेलीग्राम की, उस पर क्लिक करो और दो तीन सेकंड के अंदर ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओगे। आपको पता है दोस्तों एक लाख से भी ज्यादा लोग वहां पर हमसे जुड़ रखे हैं और रेगुलरली हमारी फाइनल टीम्स और अपडेट्स का एकदम फ्री में फायदा उठा के बहुत अच्छी विनिंग कर रहे हैं। तो अगर आप नहीं जुड़े आपका जुड़ना जरूरी है। अभी जाकर जुड़ना चाहो अभी जाकर जुड़ जाओ, इस वीडियो को खत्म करने के बाद जुड़ना चाहो बाद में भी जुड़ सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिलेगी। अब बात करते हैं दोस्तों इन दोनों टीम्स की रिसेंट परफॉर्मेंस और हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। तो रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में तो देखो सेम ही चीज़ है जो मैंने आपको सुबह वाले मैच के बारे में बताया था कि दोनों टीम्स ने एक एक मैच जीता है, एक एक मैच हारा है। और ये वाला जो मैच है ये क्रूशियल है क्योंकि जो भी टीम इस वाले मैच को जीतेगी वो हो जाएगी सुपर ट्वेल्व स्टेज के लिए क्वालिफाई और जो मैच हार गई वो बैठेगी प्लेन में और निकल जाएगी घर को, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, ये वाला मैच दोनों ही टीम्स के लिए जीतना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब बात करूँ दोस्तों इन दोनों टीम से कौन कौन सी टीम के अगेंस्ट हारा है जीता है, तो वो आपकी स्क्रीन के सामने है। स्कॉटलैंड ने पहले वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट जीता था, आयरलैंड के अगेंस्ट हार गए थे। और अगर मैं बात करूँ जिम्बाब्वे की तो भाई इन्होंने आयरलैंड से जीता था, वेस्ट इंडीज से हार गए थे, ठीक है। अगर दोस्तों मैं बात करूँ इन दोनों टीम्स के रिसेंट रिकॉर्ड के बारे में, हेड टू हेड के बारे में, तो यार बात कुछ ऐसी है कि आज तक टोटल चार मैच इन दोनों टीम्स के बीच में खेले जा चुके हैं और इन चार मैच से दोस्तों ओनली एक बार ऐसा मैच गया है जहां पर स्कॉटलैंड जीती है और तीन मैच जो है जिम्बाब्वे ने जीते हैं। और दोस्तों मैं आपको एक चीज और बता दूं, जिम्बाब्वे ने तीन मैच जीते हैं बावजूद उसके कि जिम्बाब्वे के अंदर एक भी मैच नहीं हुआ। इन चार मैच दोस्तों तीन मैच जो है स्कॉटलैंड के अगेंस्ट हुए हैं, सॉरी स्कॉटलैंड के अंदर हुए हैं और जो एक मैच बचा है वो इंडिया के अंदर हुआ था। एक भी मैच जिम्बाब्वे की होम कंडीशन में नहीं खेला गया और इस मैच के अंदर डेफिनेटली यार जो जिम्बाब्वे का बढ़ रहा है वो थोड़ा सा भारी रहने वाला है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं देखो यार टीम न्यूज के बारे में, तो दोनों टीम्स की तरफ से जो भी इन्फॉर्मेशन है मेरे पास वो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ। लेकिन उससे पहले वही बात बोलूंगा यार मैं तो आपको आपको पता है कि आपको पता है भाई वीडियो पसंद आ रहा है आपको तो फटाफट से यार वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि आपने इतना वीडियो देखा है डेफिनेटली यार आपको पसंद आ ही रहा होगा, ठीक है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, एक सेकंड लगेगा और उसके बाद आगे बढ़ना। खैर बात करते हैं दोस्तों देखो यार टीम न्यूज के बारे में, तो सबसे पहली बात तो मैंने आपको बताई थी स्कॉटलैंड के लिए भी ये वाला जो मैच है वो जीतना बहुत ज़्यादा जरूरी है। उसके अलावा दोस्तों देखो स्कॉटलैंड ने अपनी प्लेइंग इलेवन के अंदर कोई भी चेंज नहीं किया, पिछले दो मैच जो खेले हैं दोनों में सेम प्लेइंग इलेवन के साथ गए हैं और इस वाले मैच में भी अगर कोई प्लेयर अवेलेबल नहीं होगा तब तो फिर देखो ये चेंज करना ही पड़ेगा। बाकी अगर सारे प्लेयर अवेलेबल हैं, सब एकदम फिट हैं, तो फिर कोई भी चेंज I don't think Scotland की टीम में देखने को मिलेगा। और वही बात है यार देखो और कोई भी अपडेट आएगी, जैसा कि मैंने आपको बताया जब तक टॉस नहीं होता था तब तक आती रहती है अपडेट, और कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी वो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल दोस्तों आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना, एक बार वापस बोल रहा हूँ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। ये रही दोस्तों स्कॉटलैंड की एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन। और अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों इन्हीं प्लेइंग इलेवन के सारे रिकॉर्ड के बारे में। तो सबसे पहले तो यार स्कॉटलैंड की टीम की तरफ से देखो अपने पास ओपनर आ जाते हैं जॉर्ज मुंशी, जिन्होंने 53 मैच अपने करियर में खेले हैं, तेरह सौ से ज़्यादा रन बनाए हैं, 27.43 का बैटिंग एवरेज और जो दो मैच खेले पहले मैच में तो काफी अच्छी पारी आई थी सिक्सटी सिक्स not out की, और दूसरे मैच में हल्के में आउट हो गए थे। लेकिन फिर भी यार देखो अपने को रखना पड़ेगा क्योंकि बंदा एक मैच में नोट आउट की पारी खेल चुका है, फिफ्टी मार चुका है और अच्छी फॉर्म में ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, एक मैच खराब जाने से क्या ही होता है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ जोन्स की, तो भाई इन्होंने पिछले मैच में काफी शानदार परफॉर्मेंस की। मतलब जोन्स ने दोस्तों ज्यादा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के मैच खेले नहीं है, टी ट्वेंटी में इन्होंने पंद्रह मैच जरूर खेले थे, तीन सौ उन्नीस रन बनाए थे, ट्वेंटी फाइव का बैटिंग एवरेज। और इस सीजन में जो दो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के मैच खेले, पहले मैच में बीस रन बनाए और दूसरे मैच में छियासी रनों की शानदार ताबड़तोड़ पारी खेली थी। तो डेफिनेटली यार ये जो दोनों ओपनर है ना, इन दोनों को अपनी टीम में रखना जरूरी है। उसके बाद दोस्तों विकेट कीपर आ जाते हैं अपने पास मैथ्यू क्रॉस, इन्होंने अट्ठावन मैच खेले हैं, ये इनका कुछ रिकॉर्ड है। पिछले जो दो मैच खेले उनका रिकॉर्ड आप देख सकते हो। पहले मैच में तीन रन बनाए थे, कोई ज्यादा बड़ी पारी खेल नहीं पाए थे, लेकिन दूसरे मैच में अट्ठाईस रन जरूर बनाए थे और ठीक ठाक फॉर्म में नजर आए थे, ठीक है। उसके अलावा बेरिंगटन की दोस्तों मैं बात करूँ तो इनका भी रिकॉर्ड आप देख लो, बैटिंग प्लस बॉलिंग सपोर्ट दे सकते हैं, लेकिन यार सेवेंटी सिक्स मैच में ओनली ट्वेंटी एट विकेट है, यानी कि बॉलिंग ज्यादा करते नहीं है, ठीक है। और जो पिछले दो मैच खेले उनमें बॉलिंग नहीं किया, लेकिन बैटिंग में दोनों मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस आई है, ठीक ठाक फॉर्म में भी है। पिछले मैच में थर्टी सेवन रनों की अच्छी पारी भी खेली थी, तो यार ये भी अपने टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक है, ठीक है। तो ये जो चारों मैंने आपको बताया, चारों के चारों टीम में रहने वाले हैं, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। बस आप विकेट कीपर का देख सकते हो, क्रॉस की जगह अगर आप और किसी को उठाना चाहो, बाकी वो तीन तो I think कि मेरी टीम में रहेंगे, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों मैकलियोड की मैं बात करूँ तो सिक्सटी वन मैच इन्होंने खेले हैं, ग्यारह सौ से ज्यादा रन बनाए हैं, ट्वेंटी फाइव के समथिंग का बैटिंग एवरेज है। और पिछले जो दो मैच देख रहे हो, पिछले मैच में जीरो रन पे आउट हो गए थे, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं वो हुए थे रन आउट, ठीक है। और उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ उससे पिछले मैच के तो ट्वेंटी थ्री रनों की पारी खेली थी और ताबड़तोड़ पारी खेली थी, अच्छी स्ट्राइक रेट के साथ खेली थी। तो देखो यार मैकलियोड को डेफिनेटली मैं अपनी स्मॉल लीग टीम में ट्राई नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास और बेटर चॉइसेस हैं, लेकिन मैं आपको जरूर सजेस्ट करूंगा कि मैकलियोड को आप अपने कुछ ग्रैंड लीग की टीम में जरूर ट्राई करो, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो अपने पास ऑप्शन आता है लेक्स का, जिसको डेफिनेटली यार अपनी टीम में रखेंगे, कोई चांस नहीं है ड्रॉप करें। इनका जो रिकॉर्ड वो आपकी स्क्रीन के सामने है, पिछले दो मैच में तीन विकेट भी ले चुके हैं, साथ साथ बैटिंग से भी परफॉर्मेंस है, तो डेफिनेटली यार अपनी टीम में रहेंगे, ठीक है। और साथ साथ दोस्तों ये आपके लिए रिस्की वाइस कैप्टन के चॉइस भी हो जाते हैं, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो ऑप्शन आता है ग्रीव्स का। यार इनको मैं अपनी टीम में रख लूँ, लेकिन बात ऐसी है नहीं तो इनकी बैटिंग फिक्स है नहीं इनकी बॉलिंग फिक्स है। पिछले आप दो मैच देखोगे तो एक मैच में इनको बॉलिंग नहीं मिली और उससे अगले मैच में बैटिंग नहीं मिली, ठीक है। और नेक्स्ट जो लास्ट मैच हुआ था इनका उसमें बॉलिंग मिली थी लेकिन विकेट भी नहीं आए थे और पूरे बॉलिंग भी नहीं मिली थी पूरे ओवर, ठीक है। तो ध्यान रखना कुछ फिक्स नहीं है, वो डेफिनेटली अपनी स्मॉल लीग में नहीं रखेंगे। उसके अलावा दोस्तों मार्क वुड की मैं बात करूँ तो इनके एक one of the best quality bowler है, पिछले दो मैच में चार विकेट ले चुके हैं और अच्छी बॉलिंग करते हैं, तो अपनी टीम में रखना जरूरी सा हो जाता है। उसके अलावा दोस्तों जोश डेवी ये भी एक काफी क्वालिटी बॉलर है, लेकिन बात यह है कि यार ये सीजन उनका उतना अच्छा नहीं जा रहा है, अट्ठाईस मैच में थर्टी फोर विकेट ले चुके हैं और आठ की इकोनॉमी रेट भी है। पिछले दो मैच में ओनली एक विकेट लिया है, पिछले मैच में ठुकाई भी बहुत ज्यादा हुई थी, लेकिन यार अच्छे बॉलर हैं, है ना। तो अगर आपको रिस्क लेना हो मिनी ग्रैंड लीग में, ग्रैंड लीग में, तो फिर डेवी को अपनी टीम में रख लेना, अदरवाइज स्मॉल लीग में रखने की जरूरत है नहीं, सही बात बताऊं तो, ठीक है। ब्रेडवेल की अगर दूसरे में बात करूँ तो ये इनका कुछ रिकॉर्ड है और पिछले दो मैच में तीन विकेट ये भी ले चुके हैं। अब बात पता क्या है कि इनको बहुत सारे लोग अपनी टीम में रखेंगे, लेकिन मेरा मन थोड़ा कम कर रहा है, सही बात बताऊं तो। अगर आपको यार देखो सेफ खेलना है तो ब्रेडवेल को अपनी टीम में रख लेना, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन I think कि मैं थोड़ा सा रिस्क लेना चाहूंगा, मेरे को रिस्क लेना पसंद है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों साफियान शरीफ ये भी एक काफी अच्छे बॉलर है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। इनका रिकॉर्ड आपकी स्क्रीन के सामने पिछले दो दो मैच में दो विकेट ले चुके हैं। तो अगर आपको एक सेफ चॉइस देखना हो तो फिर शरीफ के साथ भी जा सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं देखो जिम्बाब्वे की टीम न्यूज़ के बारे में। तो इनकी तरफ से जो भी न्यूज़ आ रही है वो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो दोस्तों इनके लिए भी यार देखो ये मैच जितना उतना इंपॉर्टेंट है जितना स्कॉटलैंड के लिए, क्योंकि ये प्लेन में बैठ के वापस तो जाना नहीं चाहिए। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ एक चेंज की, तो यार पिछले मैच में क्रेग इरविन नहीं खेले थे, जो कि जिम्बाब्वे के परमानेंट कैप्टन है। क्यों नहीं खेले थे? थोड़ा सा अस्थमा की वजह से इनको प्रॉब्लम आई थी, ऐसा बताया गया था, लेकिन अब तक ये फिट हो चुके होंगे और ये वाला मैच काफी इंपॉर्टेंट है, तो डेफिनेटली आपको एरविन वापस खेलते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों कोई भी इंजरी रिपोर्ट अभी तक अपने पास इनकी टीम की तरफ से आई नहीं है। और वही बात है यार देखो जब तक मैच स्टार्ट नहीं हो जाता तब तक नई नई अपडेट अपने पास आती रहेगी और कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी वो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर ही दूंगा। ये तो हो गई है दोस्तों जिम्बाब्वे की एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन आपकी स्क्रीन के सामने। और अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों इन्हीं प्लेइंग इलेवन के सारे रिकॉर्ड के बारे में। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन आ जाता है भाई अपने पास क्रेग इरविन, जो कि इनके कैप्टन है। इन्होंने 49 मैच खेले हैं दोस्तों अपने करियर में, हजार से ज्यादा रन बनाए, 22 का बैटिंग एवरेज है। जैसा कि मैंने आपको बताया पिछले मैच में नहीं खेले थे, लेकिन उससे पहले मैच में खेले थे और नौ रनों की पारी खेली थी, कोई बड़ी पारी नहीं खेली थी। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ रगेश चकावा का ऑप्शन आ जाता है, जो कि आपको वापस विकेट कीपर सेक्शन से देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपको क्रॉस की जगह इन्हें रखना है तो फिर इन्हें भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, टॉप ऑर्डर में ये भी बैटिंग करेंगे, ठीक है। इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, बस ऐसा है कि ये दोनों ही मैच में उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाए जितनी क्रॉस ने की है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों माधवेरी की मैं बात करूँ तो नंबर तीन पर बैटिंग करते हैं, अच्छी बैटिंग करे हैं रिसेंटली, मतलब इनका जो रिकॉर्ड है वो आप देख सकते हो। बॉलिंग भी कर लेते हैं, थर्टी सिक्स मैच में दस विकेट लिए हैं, लेकिन बात यह है रेगुलरली बॉलिंग नहीं करते हैं, पिछले दोनों ही मैच में बॉलिंग नहीं की है और पिछले दोनों ही मैच में बीस प्लस का स्कोर किया और बड़ी पारी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो माधवेरा को दोस्तों बहुत कम लोग I think अपनी टीम में रखेंगे, लेकिन ये आपके लिए एक अच्छे पिक हो जाता है मिनी ग्रैंड लीग के लिए या फिर इसकी टीम के लिए। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन आता है शेन विलियम्स का, जो डेफिनेटली यार अपनी टीम में रहेंगे। इनका जो रिकॉर्ड है आपकी स्क्रीन के सामने, पिछले दो मैच में दो विकेट ले चुके हैं और बैटिंग से उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई है, लेकिन इनका एवरेज देखो 25 का है, मतलब कि बड़ी परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं, ठीक है। तो शेन विलियम्स भी दोस्तों आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक है, साथ ही साथ आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के भी अच्छी चॉइस है, मतलब वाइस कैप्टन के लिए, क्योंकि कैप्टन के लिए तो यार सिकंदर रजा आ जाता है ना चॉइस, क्योंकि इनकी जो परफॉर्मेंस आई है वो काफी शानदार है, इनकी फॉर्म काफी शानदार है। इन्होंने इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले भी रेगुलरली कॉन्स्टेंटली अच्छी परफॉर्मेंस की थी। इनका जो रिकॉर्ड आपकी स्क्रीन के सामने है और पिछले दो मैच आप देखोगे तो 82 रनों की भी पारी आ चुकी है, 14 की भी आ चुकी है और टोटल चार विकेट भी आ चुके हैं, मतलब बैटिंग और बॉलिंग दोनों के साथ परफॉर्मेंस करता है और इस मैच के लिए भी डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, ठीक है। उसके अलावा मिल्टन शुबा की अगर दोस्तों मैं बात करूँ तो ये इनका रिकॉर्ड है, पिछले दो मैच आप देख सकते हो बॉलिंग इनको मिली नहीं है, कोई ज्यादा खास परफॉर्मेंस की नहीं है। रेयान बोल की अगर दोस्तों मैं बात करूँ तो ये इनका कुछ रिकॉर्ड है, ये एक पावर हिटर है इस टीम के और पिछले दो मैच में हालांकि दोस्तों बैटिंग से उतनी अच्छी परफॉर्मेंस कर नहीं पाए। पिछले मैच में दोस्तों बॉलिंग भी मिली थी, तीन ओवर फेंकने को मिले थे, लेकिन विकेट नहीं ले पाए थे। अब यार इनकी टीम में पता है दिक्कत क्या है कि लूक जोंगवे जो कि एक काफी अच्छे बॉलर हैं, जिन्होंने थर्टी एट मैच में फोर्टी एट विकेट ले रखे हैं, ये इनका कुछ इकोनॉमी रेट है, पिछले मैच में बॉलिंग ही नहीं दी और रेयान बोल्ट को बॉलिंग दे दी या फिर ऐसा कुछ कर लिया। तो देख लो यार, देखो लूक जोंगवे का भी मेरे को फिक्स नहीं लग रहा, क्योंकि उससे पिछले मैच में भी लूक जोंगवे को पूरे ओवर नहीं मिले थे, ठीक है, दो या तीन ओवर ही मिले थे मेरे हिसाब से, और पिछले मैच में तो बॉलिंग मिली नहीं। तो यार अब मेरे को डाउट हो रहा है कि इस मैच में बॉलिंग मिलेगी कि नहीं मिलेगी, तो वो तो देखते हैं यार। बाकी स्टार्टिंग के लिए मैं अपनी टीम में नहीं रखूंगा लूक जोंगवे। हालांकि दोस्तों बैटिंग से पॉइंट दे रहा है, इसकी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यार बैटिंग से हम उम्मीद नहीं रख सकते क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा डाउन हो जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अपने पास ऑप्शन आ जाता है चटारा का, जिन्होंने फोर्टी मैच खेले हैं, फोर्टी सेवन विकेट लिए हैं, सेवन पॉइंट टू नाइन की इकोनॉमी रेट है। और पिछले जो दो मैच देख पा रहे हो, पहले मैच में दो विकेट लिए थे, अच्छी बॉलिंग की थी, दूसरे मैच में हालांकि विकेट नहीं मिल पाए थे। और सेम काम जाता है दोस्तों रिचर्ड के लिए। इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। इनमें बस ये बात है कि इन्होंने विकेट थोड़े कम लिए हैं और इकोनॉमी रेट इनकी थोड़ी हाई रहती है चटारा के कंपेरिजन में। इनका भी जो रिकॉर्ड है इस वर्ल्ड कप का सेम है। और लास्ट में दोस्तों ब्लेसिंग जिनको तो यार अपनी टीम में रखना ही रखना है, पिछले दो मैच में पांच विकेट ले चुके हैं। और इनके बारे में तो यार मैंने आपको वर्ल्ड कप स्टार्ट होने से पहले ही बता दिया था कि ब्लेसिंग मुजराबानी जिम्बाब्वे की टीम के एक one of the best bowler है और इनको अपनी टीम में रखना है अपने को। अब दोस्तों देखो यार इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी बता दिया है, एक एक प्लेयर के बारे में सारे रिकॉर्ड मैं आपको बता चुका हूँ। अब आगे इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक टीम दिखाने वाला हूँ, लेकिन यार वही बात है, ये जो भी टीम मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये अपनी फाइनल टीम नहीं होगी, ये सिर्फ और सिर्फ एक डेमो टीम होगी, ठीक है। फाइनल टीम के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, उसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया। वीडियो खत्म करने के बाद आपको क्या करना है कि नीचे डिस्क्रिप्शन खोल लेना या फिर कमेंट बॉक्स खोल लेना, वहां पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करना और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना। बाकी दोस्तों अपनी जो डेमो टीम है वो आपकी स्क्रीन के सामने, इसमें देख लो मैंने कौन कौन से प्लेयर रखे हुए हैं और क्या क्या चेंजेस मैं कर सकता हूँ वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों क्रॉस को मैंने अपनी टीम में रखा है, जैसा कि मैंने आपको बताया, आप यहाँ से चकाबा को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ बैटिंग सेक्शन की तो जॉर्ज मुनसे मैंने रखा है, बेरिंगटन में रखा है, जोन्स मैंने अपनी टीम में रखा है। आप चाहो तो कोई चेंज करना चाहो तो कर सकते हो, मैक्लोइड वगैरह का ऑप्शन आपके पास बच जाता है। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ ऑलराउंडर की तो लिस्क मैंने रखा है, माधवेरे मैंने रखा है, सिकंदर रजा मैंने रखा है, शेन विलियम्स मैंने रखा है। यहाँ से दोस्तों देखो शेन विलियम्स मेरी टीम में रहेंगे, सिकंदर रजा मेरी टीम में रहेंगे, लिस्क मेरी टीम में रहेंगे। अगर आप चाहो तो माधवेरे को अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो। उसके अलावा आप उठा क्या सकते हो यहाँ से दोस्तों बैटिंग सेक्शन में आपके पास आपको पता है एरविन का ऑप्शन बचेगा, क्रेग एरविन का, ठीक है, उनको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो इनको ड्रॉप करके दो विकेट कीपर के साथ जा सकते हो और यहाँ से क्रॉस के साथ साथ चकाबावा को भी अपनी टीम में पिक कर सकते हो, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन की दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो मार्कफोर्ट मैंने उठाया, मुजरबानी मैंने उठाया, चतारा को मैंने अपने उठाया। आप चाहो तो जैसा कि मैंने आपको बताया ब्रेड will जिन्होंने पिछले दो मैच में तीन विकेट लिए हैं उनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उनको ट्राई करना हो चतारा को अपनी टीम से ड्रॉप कर दिया या फिर माध्यवेरे के साथ ड्रॉप करके उनको अपनी टीम में ट्राई कर लिया और एकदम सिंपल और सेफ टीम आप बना सकते हो। बाकी दोस्तों यार अपनी टीम में जो भी चेंजेस होंगे वो तो खैर आपके साथ मैं टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर ही दूंगा, तो उसकी कोई दिक्कत है ही नहीं, ठीक है। बात कर लेते हैं दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन की इन्हीं ग्यारह प्लेयर में, लेकिन उससे पहले देखो यार हमारा जो वीडियो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया, तो जिस भी भाई ने अभी तक भी यार वीडियो को लाइक नहीं किया वो यार जाने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करके जाना और साथ ही साथ यार सब्सक्राइब करो, क्योंकि बहुत अच्छे मैच आ रहे हैं और बहुत अच्छा प्रॉफिट आपका करवा सकता है ये चैनल, वो भी एकदम फ्री में, ठीक है। खैर दोस्तों बात करते हैं देखो कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो यार ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है, ये दोनों आपके लिए अच्छी चॉइस है, लिस्क आपके लिए अच्छी चॉइस है, स्मॉल लीग के लिए तो बस यही है, ठीक है। अगर आपको ग्रैंड लीग वगैरह में इंटरेस्ट हो तो फिर मुजरबानी को एक आधे उसमें बता देना, और तो यार माधव को रख लेना, माधव को सीवीसी बनाने की जरूरत है नहीं। बाकी दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस में भी कोई चेंजेस होंगे तो वो भी मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ध्यान रखिएगा।